प्यारे विद्ध्यार्थियो आज हम सात्वी और आठ्वी कक्षया के विशे रोजा पार्क्स नागरिक हधिकार कानून नागरिक हधिकार आंदोलन सियूल राइट मुवमेंट के बारे में अध्यन करेंगे प्यारे विद्ध्यार्थियो ये एक बस है और एक बस में रोजा पार्क्स नामक एक महिला बैठी ही थी और रोजा पार्क्स एक अफरिकी अमेरिकिन महिला थी जिसकी एक विद्रोही पर्तिकिरिया ने समोचे अमरिका के हितियास को बदल कर रख दिया या अमेरिकी हितियास को एक नई दिसा दी एक दिसंबर 1905 को वह दिन भर का काम करके ठक जाने के बाद बस पकड़ कर अपने घर आ रही थी तो उसी बस में एक गोरे वेक्ति ने या सवेत वेक्ति ने रोजा पार्स को सीट देने के लिए कहा लेकिन रोजा पार्स ने सीट देने से मना कर दिया उस दिन उनके इनकार से अफरिकी अमेरिकी के साथ ऐसमानता को लेकर एक विशाल आंदोलन सरू हो गया जो नागरिक आंदोलन कहलाया और इसे शील राइट मुमेंट के नाम से भी जाना जाता है इस आंदोलन की वज़े से अमेरिकी सरकार ने 1964 में नागरिक हदिकार कानून पारित किया इस कानून के तहत अमरिका में नसल धरम राष्ट्रियता के आधार पर किसी भी तरह के भैद भाव को गैर कानून निगोशित कर दिया गया